Hello friends, welcome to my channel green house. और आज का हमारा पौधा है देसी गुलाब का पौधा। सर्दियां शुरू हो चुकी हैं और सर्दियों में देसी गुलाब का पौधा बहुत ही बढ़िया फ्लावरिंग करता है, लेकिन ज़रूरत है इसकी सही देखभाल करने की। कुछ बहुत ज़रूरी बातें जो कि आपको इसके ऊपर ध्यान रखना पड़ेगा, जिससे कि पूरी सर्दियां देसी गुलाब अच्छी ग्रोथ करता रहेगा और फ्लावरिंग करता रहेगा। इसके अंदर आपको खाद कौन सा देना है जिससे कि आपका जो पौधा फूल नहीं दे रहा था वो बहुत सारी कलियों और फूलों से भर जाएगा। अगर आपको कोई ऐसा गुलाब का पौधा चाहिए जिसकी खुशबू बहुत अच्छी हो तो इसके लिए आपको ये पिंक कलर का देसी गुलाब का पौधा ज़रूर अपने घर के अंदर लगाना चाहिए। इसकी खुशबू बहुत अच्छी होती है। अगर आपको इस पौधे को खरीदना है तो इस समय सर्दियों में ये किसी भी नर्सरी से आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा और ये बहुत सही समय है इस पौधे को अपने गार्डन में लगाने का। लेकिन अगर आपके पास देसी गुलाब का पौधा पहले से ही है लेकिन पौधा फूल नहीं दे रहा है तो आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कुछ चार पांच ऐसे होममेड फर्टिलाइज़र जिसको कि आप घर में ही बनाकर अपने पौधे को अगर देंगे, या कुछ ऐसी चीज़ें जो कि हमारे घर के किचन में ही पाई जाती हैं, अगर इनको आप रेगुलर अपने पौधों में डालते हैं तो ये बहुत ही बढ़िया फर्टिलाइज़र का काम करता है हमारे देसी गुलाब के पौधे के लिए। और इसको डालते ही आपका जो छोटा सा देसी गुलाब का पौधा है वो भी काफ़ी सारे फूलों से भर जाए। लेकिन इससे पहले इसके लिए कुछ बहुत ज़रूरी केयर टिप्स, इसकी देखभाल आपको कैसे करनी है। सबसे पहले तो धूप कितनी चाहिए देसी गुलाब को। अगर देसी गुलाब के पौधे को दिन की चार पाँच घंटे की अच्छी धूप मिल जाती है तो ये बहुत ही बढ़िया ग्रोथ भी करता है और फ्लावरिंग देता है। हमेशा ध्यान रखें कि गुलाब का पौधा सर्दियों में अगर आप इसको धूप वाली जगह पे रखेंगे तो ये बहुत बढ़िया फ्लावरिंग करेगा और इसके ऊपर कीड़े और फंगस भी कम लगेंगे, चाहे वो कोई भी पौधा हो, चाहे वो देसी गुलाब का पौधा है या फिर आपका हाइब्रिड गुलाब का पौधा है। इसके बाद जो दूसरा पॉइंट है कि पानी आपको इसको कितना देना है। पानी हमेशा आप इसकी मिट्टी को चेक करके ही दें, इसके अंदर बहुत ज़्यादा पानी आप ना डालें, वरना जिस तरीके से हाइब्रिड गुलाब में मिट्टी के अंदर फंगस लग जाता है, कीड़े लग जाते हैं और इसकी वजह से आपका पौधा ख़राब हो जाता है। तो अगर देसी गुलाब का पौधा आपने गमले में लगा रखा है तो इसकी मिट्टी को चेक करके ही आप पानी डालें। बहुत ज़्यादा मिट्टी गीली होने पर दोबारा आप इसके अंदर पानी तभी दें जब मिट्टी इसकी हल्की सी सूख जाए। इसके बाद तीसरा पॉइंट, देसी गुलाब कटिंग से लगाई जाती है, इसके अंदर कोई भी ग्राफ्टिंग नोड नहीं पाया जाता है, तो इसीलिए सकर ब्रांच की जो समस्या है वो सिर्फ आपको हाइब्रिड गुलाब के ऊपर देखने के लिए मिलेगी। देसी गुलाब में ये समस्या नहीं आती है, यानी जो जंगली ब्रांच है, सकर ब्रांच, वो देसी गुलाब के पौधे के अंदर निकल करके नहीं आता है। इसके बाद आखिरी चौथा पॉइंट ये है कि आपको देसी गुलाब के ऊपर अगर ज़्यादा से ज़्यादा फ्लावरिंग चाहिए तो इसकी कटाई छटाई आपको करते रहना चाहिए। अगर आपको इसके ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा कटाई छटाई करनी है, यानी कि हार्ड प्रूनिंग करनी है, जिसमें कि हम लगभग चालीस प्रतिशत ब्रांचेस को काट करके निकाल देते हैं, तो इसके लिए जो सबसे सही समय है वो है सर्दियों का स्टार्टिंग, और सबसे सही टाइम होता है अक्टूबर का महीना, या फिर आप मार्च में इसकी हार्ड प्रूनिंग कर सकते हैं। लेकिन इसकी सॉफ्ट प्रूनिंग यानी थोड़ी-थोड़ी ब्रांचेस को आपको पूरे सीज़न काटते रहना चाहिए।
यानी कि पूरी सर्दियां आप इसकी टिप प्रूनिंग कर सकते हैं, इसकी डेड हेडिंग कर सकते हैं। डेड हेडिंग यानी सूखे हुए फूलों को समय समय पर आप काट करके ज़रूर निकालते रहिए, तभी आपको नई ग्रोथ और अच्छी फ्लावरिंग मिलेगी। इसके बाद जो आखिरी पॉइंट है हमारा वो है इसका फर्टिलाइज़र, जिसमें आपको मैं काफ़ी सारे फर्टिलाइज़र बताने वाली हूँ। इसमें से जो भी आपको मिल जाए आसानी से, इसका इस्तेमाल आप रेगुलर आपने देसी गुलाब के पौधे के अंदर ज़रूर करें। तो जो सबसे पहले नंबर पे आता है ये है चाय की पत्ती। चाय की पत्ती एक बहुत ही बढ़िया ऑर्गेनिक नेचुरल फर्टिलाइज़र का काम करता है हमारे गुलाब के पौधे के लिए। चाय की पत्ती में बहुत अच्छी मात्रा में नाइट्रोजन पाया जाता है। इसके अलावा इसके अंदर टैनिक एसिड पाई जाती है जो कि मिट्टी को फर्टाइल बनाती है, मिट्टी को उपजाऊ बनाती है, मिट्टी को एसिडिक बनाती है। तो जब भी आप चाय की पत्ती का इस्तेमाल अपने देसी गुलाब में करेंगे तो ये बहुत ही बढ़िया फ्लावरिंग देगा। इसके अलावा भी बहुत सारे न्यूट्रिशन इसको मिल जाते हैं। इसकी मात्रा आपको आधा चम्मच से ज़्यादा पंद्रह दिन में नहीं रखना है, यानी कि पंद्रह दिन में सिर्फ आपको एक बार आधा चम्मच ये वाला खाद अपने पौधे को देना है। चाय की पत्ती का इस्तेमाल आप एक और तरीके से अपने पौधे के लिए कर सकते हैं। इसके लिए जो रोज़ हम चाय बनाते हैं, चाय बनाने के बाद जो चाय की पत्ती चाय की छन्नी में बच जाती है, इसको आप धो करके अच्छे से सुखा लो। काफ़ी सारे लोगों को डाउट होता है कि चाय की पत्ती देने से कभी हमारे पौधे को नुकसान तो नहीं करेगा, तो वो लोग ये वाला तरीका अपना सकते हैं। इसका इस्तेमाल करने का बहुत सारा फ़ायदा होता है, इसमें कोई भी केमिकल प्रिजर्वेटिव नहीं होता है, इसीलिए इसकी मात्रा हम ज़्यादा रख सकते हैं। आप इसे तीन चम्मच से लेकर के पाँच चम्मच तक अपने किसी भी पौधे में दे सकते हैं। अगर पॉट का साइज़ छोटा है तो आप तीन चम्मच इसको पंद्रह दिन में एक बार दे सकते हैं। अगर पॉट का साइज़ ज़्यादा बड़ा है, आपका पौधा बड़ा है, तो आप इसकी मात्रा ज़्यादा रख सकते हैं, पाँच चम्मच तक भी आप इसको दे सकते हैं। फ्रेंड्स, ये चाय की पत्ती आपके गुलाब के पौधे के लिए एक सुपर नेचुरल फर्टिलाइज़र है। इससे बढ़िया कोई फर्टिलाइज़र आपके पौधे के लिए नहीं हो सकता है अगर आप होममेड फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल करते हैं। और ये जो चाय की पत्ती है आप किसी भी पौधे में इस्तेमाल करो, किसी भी तरीके के पौधे में इस्तेमाल करो, आपके पास कोई भी पौधा है, कोई पत्तेदार पौधा है जिसके अंदर सिर्फ पत्तियाँ होती हैं, तो आप उसमें भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक कमाल का फर्टिलाइज़र है जो कि पौधे की मिट्टी को उपजाऊ बना देता है। बहुत सारे न्यूट्रिशन इसके अंदर पाए जाते हैं जो कि पौधा फूल नहीं दे रहा होता है उसके अंदर फूल स्टार्ट हो जाता है अगर हम इसको अपने पौधे के अंदर डालते हैं। तो किसी भी फ्लावरिंग plant में भी आप इस चाय की पत्ती का इस्तेमाल अपने पौधे के लिए कर सकते हैं। लेकिन जब भी आप इसका इस्तेमाल करते हैं तो इसको पहले अच्छे से धो करके आप सुखा लो और सुखाने के बाद ही आप इसका इस्तेमाल करें। अगर आप अच्छे से धो करके इसको सुखा लोगे दो तीन दिन तो इसको आप स्टोर करके भी रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होता है। इसके बाद जो दूसरे नंबर पे फर्टिलाइज़र आता है ये भी बहुत ही आसानी से आपको आपके घर के किचन में ही मिल जाएगा। ये है कॉफ़ी पाउडर। कॉफ़ी पाउडर में भी बहुत ही बढ़िया अच्छी मात्रा में नाइट्रोजन पाया जाता है। नाइट्रोजन की वजह से इसका इस्तेमाल हम हमारे गुलाब के पौधे के लिए कर सकते हैं या और भी जितने पौधे हमारे गार्डन में सबके ऊपर कर सकते हैं। ये मिट्टी को एसिडिक बनाता है और गुलाब के पौधे को एसिडिक मिट्टी बहुत पसंद है। कभी-कभी हम खाद तो अपने पौधे को देते रहते हैं, लेकिन मिट्टी एसिडिक ना होने पर हमारे पौधे के अंदर फ्लावरिंग नहीं होती है। तो यहाँ पर ये कॉफ़ी पाउडर कमाल का काम करने वाला है। कॉफ़ी पाउडर में नाइट्रोजन के अलावा बहुत अच्छी मात्रा में कैल्शियम पाया जाता है, जो कि पौधे की ग्रोथ में मदद करता है। और अगर आपके पौधे के अंदर नई ब्रांचेस निकल करके नहीं आती हैं तो वहाँ पर आप कॉफ़ी पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप कॉफ़ी पाउडर को सीधे आधा चम्मच अपने पौधे की मिट्टी में भी दे सकते हैं पंद्रह दिन में एक बार, या फिर हम इसको पानी में घोल करके भी दे सकते हैं। अगर आपके पौधे का साइज़ काफ़ी छोटा है, काफ़ी छोटे गमले में पौधा लगा हुआ है, तो आप इसकी मात्रा को एक चौथाई चम्मच भी रख सकते हैं। अगर आपको इसका रिज़ल्ट जल्दी अपने पौधे के ऊपर चाहिए तो बेहतर है कि आप इसको सीधे मिट्टी में न डाल करके आप इसको पहले पानी में घोल करके इस पानी को अपने पौधे के अंदर पंद्रह दिन में एक बार दे दें। फ्रेंड्स, अगर आपके देसी गुलाब के पत्ते बहुत ज़्यादा पीले पड़ रहे हैं तो वहाँ पर भी ये फर्टिलाइज़र बहुत ही बढ़िया काम करता है। पंद्रह दिन में एक बार बस इसको अपने पौधे के अंदर आप इस्तेमाल करके ज़रूर देखें। इसके बाद जो तीसरे नंबर पे हमारे पास खाद आता है, इसको भी आप बहुत ही आसानी से घर में बना करके अपने पौधों को दे सकते हैं। जो दो फर्टिलाइज़र मैंने आपको बताए, इससे हमारे पौधे को नाइट्रोजन बहुत अच्छी मात्रा में मिल जाती है, लेकिन अगर इसकी जो फास्फोरस की और पोटाशियम की मात्रा को बढ़ाना हो तो वहाँ पर ये वाला जो फर्टिलाइज़र जो मैं आपको बता रही हूँ, इसका इस्तेमाल भी पंद्रह दिन में आप अपने गुलाब के पौधे के ऊपर ज़रूर करें। ये जो फर्टिलाइज़र है ये सर्दियों में हमारे सभी पौधों के लिए बहुत ही बढ़िया काम करता है, क्योंकि इसके अंदर पोटाशियम की बहुत अच्छी मात्रा पाई जाती है और, और पोटाशियम पौधे की जड़ों को मजबूत बनाता है, इसको बीमारियों से बचाता है। तो फ्रेंड्स, ये है बेस्ट होममेड फर्टिलाइज़र जो कि है केले के छिलके का पाउडर। जब भी आपके घर के अंदर केले के छिलके निकलते हैं तो उसको आप फेंकना मत। अगर आपके पास पौधे हैं तो आप उसको सुखा करके इसका पाउडर बना करके इसको आप किसी भी ढक्कन वाले डब्बे बंद करके इसको रख दो, ये कभी भी ख़राब नहीं होता है। आप महीनों इस पाउडर को रख सकते हैं। लेकिन केले के छिलकों को आप अगर सुखा कर इस्तेमाल करेंगे तो ये ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है हमारे पौधे के लिए। कच्चे केलों के छिलके का इस्तेमाल भी आप कर सकते हैं, लेकिन उससे हमारे पौधे को कम से कम फ़ायदा मिलता है। तो इसीलिए आप इस तरीके से अगर इस्तेमाल करेंगे तो इसका फ़ायदा आपके पौधे को ज़्यादा मिलेगा। अब इसकी मात्रा आपको कितनी रखनी है, अगर आपके पॉट का साइज़ छोटा है तो आप एक चम्मच तक पंद्रह दिन में एक बार दे सकते हैं। अगर पॉट का साइज़ बड़ा है, आपका पौधा बड़ा है, तो आप तीन चम्मच तक इस फर्टिलाइज़र को अपने पौधे के अंदर पंद्रह दिन में एक बार दे सकते हैं। फ्रेंड्स, जो मैंने आपके साथ पीछे के दो फर्टिलाइज़र शेयर किए उनके साथ भी आप इसको दे सकते हैं, यानी आप चाय की पत्ती का खाद और ये जो केले के छिलके का खाद है, इन दोनों को एक साथ पंद्रह दिन में एक बार अपने पौधे को दे सकते हैं।
दोनों ही खाद को एक साथ देने से हमारे पौधे के अंदर नाइट्रोजन, पोटाशियम और फास्फोरस यानी कि एनपीके नेचुरल तरीके से मिल जाती है। तो जो भी हमारा पौधा ग्रोथ नहीं कर रहा होता है वो ग्रोथ करना स्टार्ट कर देगा और आप देखेंगे कि इस खाद को देने से आपको अपने देसी गुलाब के पौधे के ऊपर कोई भी खाद देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपका पौधा बहुत ही बढ़िया फ्लावरिंग करेगा। केले के छिलके ना होने पर इसकी जगह आप आलू के छिलकों को सुखाकर उसका पाउडर बनाकर भी दे सकते हैं। आलू के छिलके में भी बहुत अच्छी मात्रा में पोटाशियम और फास्फोरस पाया जाता है। अब जो चौथे नंबर पे हमारे पास फर्टिलाइज़र है, ये एक बहुत ही बढ़िया ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र है हमारे देसी गुलाब के लिए। इसका इस्तेमाल भी आप अपने पौधे में अगर करेंगे तो देसी गुलाब बहुत ही बढ़िया फ्लावरिंग करता है। इसके लिए आपको चाहिए गोबर के उपले। गोबर के उपलों को आप एक दिन के लिए भिगो करके रख दो और इसके बाद जो इसका लिक्विड तैयार होता है उसका इस्तेमाल हमें देसी गुलाब के अंदर करना है। ये कमाल का फर्टिलाइज़र है आपके देसी गुलाब के लिए। अगर आप इसको पंद्रह दिन में एक बार दे दोगे तो आपको कुछ और देने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। इसको बनाना भी बहुत आसान है, लेकिन इसके लिए बस आपको गोबर के उपले चाहिए। फ्रेंड्स, इस लिक्विड को अपने पौधे में डालते समय तकरीबन छः सात गुना और पानी मिलाकर ही आपको इस लिक्विड को अपने पौधे के अंदर देना है। ये तेज़ फर्टिलाइज़र होता है तो सीधे कभी भी ना डालें, पहले आप इसको पानी के अंदर मिलाएं तभी अपने देसी गुलाब के पौधे के अंदर डालें। पंद्रह दिन में एक बार इसका इस्तेमाल करें और ख़ुद ही आपको इसका रिज़ल्ट अपने पौधे के ऊपर दिखाई देना शुरू हो जाएगा। इसके बाद जो आखिरी फर्टिलाइज़र है हमारे पास, ये है गोबर का कंपोस्ट, यानी जो गोबर की सड़ी हुई खाद होती है, इसको अगर आप सुखा करके महीने में एक बार अपने गुलाब के पौधे को दे देंगे, देसी गुलाब के पौधे को दे देंगे, तो आपका देसी गुलाब बहुत सारी कलियों और फूलों से भर जाएगा और बहुत ही बढ़िया ग्रोथ करेगा। देसी गुलाब के लिए गोबर की खाद एक वरदान है। आपके जब भी किसी गुलाब के पौधे में फूल ना आ रहा हो तो महीने में सिर्फ एक बार आपको देना है, लेकिन महीने में अगर आप एक बार ये वाला कंपोस्ट अपने देसी गुलाब के पौधे को दे दोगे तो कुछ भी और कोई भी खाद आपको देने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये काफ़ी है आपके पौधे के अंदर बहुत सारी कलियां और फूल बनाने के लिए। लेकिन जब भी आप ये गोबर की खाद का इस्तेमाल करते हैं तो हमेशा ध्यान रखें, गोबर की खाद पुरानी होनी चाहिए, अच्छे से सुखाकर ही आप इसको अपने पौधे के अंदर डालें। नई गोबर की खाद आप सीधे अपने पौधे की मिट्टी में ना डालें, क्योंकि जो नई गोबर की खाद होती है वो बहुत तेज़ होती है, वो जड़ों को एकदम से कभी-कभी जला देती है। तो हमेशा पुरानी गोबर की खाद का ही आप इस्तेमाल करें। तो फ्रेंड्स, ये जितने भी फर्टिलाइज़र मैंने आपको बताए हैं, इनका इस्तेमाल आप देसी गुलाब के अंदर भी कर सकते हैं, या फिर आपके पास किसी और वैरायटी का गुलाब है, मिनिएचर वैरायटी का गुलाब है, या फिर आपके पास हाइब्रिड गुलाब है, सब जगह आप इन फर्टिलाइज़र का इस्तेमाल अपने गुलाब के पौधे में कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, जितने भी खाद मैंने आपको बताए, पंद्रह दिन में एक बार आप देसी गुलाब के पौधे को दे दो, आपका देसी गुलाब बहुत ही बढ़िया फ्लावरिंग करेगा। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.